Manage Your Photos Select Photo Window से आप अलबम के लिए फोटोस को मैनेज कर सकते हैं पहले हम फोटोस को सौफटवेर में इंपोर्ट करते हैं Hard Disk, CD या DVD Drive या फिर USB Drive में से फोटोस इंपोर्ट किये जा सकते हैं Folders को अलग-अलग View Style में देख सकते हैं Top Option बार में फोटोस के Viewing Styles के Options दिये गए हैं जिस Option में आप Comfortably फोटोस को देख एवं Select कर सकते हैं उस Option को Select कीजिए Thumbnail View में फोटोस की Thumbnail Size बड़ी करके फोटोस का Better View पा सकते हैं Bottom Option बार में दिये हुए टूल से आप एक या एक से ज़ादा फोटोस को Resize, Rename या फिर Rotate कर सकते हैं फोटो के Features को Enhanced करते हैं जिन फोटोस को आप Edit करना चाहते हैं उन्हें Select कीजिए और Edit Express Option से लेक कीजिए ये Option सिर्फ उन Users के लिए है जिनके Computer में Edit Express Software Install एवं Register हैं यहाँ पे Photo Editing के कई Features दिये गए हैं फोटो के Features के मुताबिक Preset सेलेक कीजिए फोटो पे Apply हुए Changes को आप Slider से Manage कर सकते हैं इसी तरह से आप फोटोस का Level, Curve, BCG और RGB Effect अजिस्स कर सकते हैं अगर आप यही इफेक्ट सारे फोटोस पे Apply करना चाहते हैं तो इस Check Box को Check कीजिए और फोटोस को Save कीजिए इसी तरह से इंडिविजल फोटोस को Enhanced Option से Edit किया जा सकता है फोटोस Resize करने के लिए Resize Option सिलेक कीजिए जिन फोटोस को Resize करना है उनके नाम के पीछे दिये गए Check Box को Check कीजिए अगर आप फोटोस को Percentage के मुताबिक Resize करना चाहते हैं तो Percentage Dropdown Menu से Desired Percentage सिलेक कीजिए Original और New Tab में आप Changes देख सकते हैं Quality Indicator आपको फोटो की Quality की जानकारी देता है अगर आप फोटो को किसी Particular Size में Resize करना चाहते हैं तो Size Option सिलेक कीजिए और दिये गए Option में से अपनी मनचा ही Size सिलेक कीजिए Sizes Customize करने के लिए Size की DPI, Unit, Width और Height सिलेक कीजिए फोटोस को Override करने के लिए Save Option यूज़ कीजिए या फिर फोटोस को नए नाम से Save करने के लिए Save As Option यूज़ कीजिए फोटोस को Rename करने के लिए Rename Option दिया गया है एक Rename Window ओपन होगी Format Option में Renaming का Format डिफाइन करना है और Start From में फोटोस का स्टार्टिंग डिजिट Changes को New File Name टैब में देख सकते है Save Option से Changes को Save कीजिए Sort By बटन से आप फोटोस को Date, Modified Time, Name, Size, Type, Orientation या फिर Selection के मुताबिक Ascending या Descending ओर्डर में Sort कर सकते है Select बटन से आप एक या एक से जादा फोटोस को Select कर सकते है यहां से आप Number of Selected Photos को देख सकते है यह Indicator Highlighted Photo की Position शो करता है Send to Option से आप फोटोस को Hard Disk के किसी भी फोल्डर में Send कर सकते है इस तरह से आप फोटोस को बड़ी ही आसानी से Manage कर सकते है